हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Tayari Karlo में। तो आज की वीडियो पर हम बात करेंगे द्विवेदी युग के कवि और उनकी रचनाओं में। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले मैं कहूंगा आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें। चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर आप इससे जो पुरानी वीडियोज़ हैं हमारी ugc net की कंप्लीट क्लास, ugc net JRF के लिए मॉक टेस्ट, हज़ार महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज़, हिंदी व्याकरण से संबंधित जो वीडियोज़ हैं वो सारी वीडियोज़ आपको प्लेलिस्ट में आसानी से मिल जाएंगी। द्विवेदी युग, द्विवेदी युग के कवि और उनकी प्रमुख रचनाएं। तो एक तरफ है रचनाकार और दूसरी तरफ द्विवेदी युगीन जो रचनाएं हैं वो हैं। तो पहले कवि के रूप में आते हैं हमारे पास नाथूराम शर्मा शंकर। इनकी जो रचना है वह है अनुराग रत्न, शंकर सरोज, गर्भरंडा रहस्य, शंकर सर्वस्व। फिर है श्रीधर पाठक। इनकी प्रमुख रचनाओं में है वनाष्टक, काश्मीर सुषमा, देहरादून, भारत गीत, जॉर्ज वंदना जो कि कविता है, बाल विधवा ये भी कविता है। फिर है महावीर प्रसाद द्विवेदी। इनकी प्रमुख रचनाओं में है काव्य मंजूसा, सुमन, कान्य कुब्ज, अबला विलाप। अगले कवि के रूप में है हरि औध। इनकी प्रमुख रचनाओं में है प्रिय प्रवास, प्रद्य प्रसून, चुभते चौबते, चौखे चौबते, बोलचाल, रसकलस, वैदेही वनवास। फिर हैं रायदेवी प्रसाद पूर्ण। इनकी प्रमुख रचनाओं में आती हैं स्वदेशी कुंडल, मृत्युंजय, राम रावण विरोध, वसंत वियोग। फिर अगले आचार्य के रूप में आते हैं रामचरित उपाध्याय। इनकी प्रमुख रचनाओं में आता है राष्ट्र भारती, देवदूत, देवसभा, विचित्र विवाह, रामचरित चिंतामणि जो कि एक प्रबंध काव्य है। फिर है गया प्रसाद शुक्ल सनेही। इनकी प्रमुख रचनाओं में है डो क्रसभ क्रंदन, प्रेम प्रचीसी, प्रेम पचीसी, राष्ट्रीय वीणा, त्रिशूल तरंग, करुणा कादम्बिनी। फिर है मैथिली शरण गुप्त। इनकी प्रमुख रचनाओं में है रंग में भंग, जयद्रथ वध, भारत भारती, पंचवटी, झंकार, साकेत, यशोधरा, द्वापर, जय भारत, विष्णु प्रिया। फिर है राम नरेश त्रिपाठी। इनकी प्रमुख रचनाओं में है मिलन पथिक, स्वप्न मानसी। अगले कवि के रूप में है बाल मुकुंद गुप्त। इनकी प्रमुख रचनाओं में है स्फुट कविता। फिर है लाला भगवान दीन। इनकी प्रमुख रचनाओं में ना वीर छत्राणी, वीर बालक, वीर पंचरत्न, वीर पंचरत्न, नवीन बीन। फिर है लोचन प्रसाद पांडे। इनकी प्रमुख रचनाओं में है प्रवासी, मेवाड़ गाथा, महानदी, पद्य पुष्पांजलि।
अगले कवि के रूप में है मुकुटधर पांडे। इनकी प्रमुख रचना है पूजा फूल कानन कुसुम। फिर है द्विवेदी युग। द्विवेदी युग 1900 ईस्वी से 1920 ईस्वी तक था। द्विवेदी युग बीसवीं सदी के बीसवीं सदी के पहले दो दशकों का युग है। इन दो दशकों के कालखंड ने हिंदी कविता को श्रृंगारिकता से राष्ट्रीयता, जड़ता से प्रगति तथा रूढ़ी से स्वच्छंदता के द्वार पर ला खड़ा किया। इस कालखंड के पथ प्रदर्शक, विचारक और सर्वस्वीकृत साहित्य नेता आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम पर इसका नाम द्विवेदी युग रखा गया। किसके नाम पर? द्विवेदी, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम पर। यह सर्वथा उचित है क्योंकि हिंदी के कवियों और लेखकों की एक पीढ़ी का निर्माण करने, हिंदी के कोश निर्माण के पहल करने, हिंदी व्याकरण को स्थिर करने और खड़ी बोली का परिष्कार करने और उसे पद्य की भाषा बनाने आदि का श्रेय बहुत हद तक महावीर प्रसाद द्विवेदी को ही है। द्विवेदी युग को जागरण सुधार काल भी कहा जाता है। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो, पसंद आई हो तो लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, अपने सुझाव हमें भेजते रहें। अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है तो वह भी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताते रहें। अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ, नए प्रश्नों के साथ फिर से मिलते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद।